मीठी मीठी Khasta gujiya जिसे खाती रह जाएगी पूरी दुनिया। आप सोच रहे होंगे कि क्या ये कोई नई शायरी है, तो शायरी तो नई नहीं बनी है, लेकिन जो गुजिया बनी है वो ऐसी बनी है कि मुझे ये शब्द आ गए। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी Gujiya bnane का एकदम ही परफेक्ट तरीका, जिससे कि जब भी आप गुजिया बनाएंगे तो आपकी गुजिया बिना फटे एकदम ही खस्ता बनेगी और इतनी ज़्यादा टेस्टी बनेगी कि जो भी इसे खाएगा वो खाता रह जाएगा। गुजिया को karanji के नाम से भी जाना जाता है और हम इसे एक बार बनाकर महीने भर तक आराम से स्टोर करके रख सकते हैं। इसी के साथ हम इसे बिना मावा के बनाएंगे, लेकिन फिर भी मावे जैसा स्वाद आएगा। तो वो कैसे, तो धीरे धीरे आप सब समझ जाएंगे। पर सबसे पहले हेलो एवरीवन, Eat Yammiecious पर आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे ये खस्ता Khasta gujiya. तो फिर चलिए जल्दी से हम ये हमारी रेसिपी शुरू करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम लेंगे एक मिक्सिंग बाउल और इसमें हम डालेंगे 2 कप मैदा। इतना मैदा में अपने लगभग 30 गुजिया आराम से बन जाएगी और ग्राम्स में ये मैदा लगभग 300 से 325 ग्राम है, लेकिन आपको मेज़रमेंट कप से ही लेनी है। तो ये मैंने 2 कप मैदा ले लिया है और अब इसमें मैं डाल रही हूँ ये चुटकी भर नमक। ज़रा सा नमक हम इसमें डालेंगे जिससे कि हमारी गुजिया की जो कवरिंग होगी वो खाने में और भी ज़्यादा टेस्टी लगेगी। इसको मिला लेंगे थोड़ा सा। और अब गुजिया को खस्ता बनाने के लिए इसमें हम डालेंगे देसी घी और 2 कप मैदा के लिए हमें डालना है 1/4 कप देसी घी। तो बस घी को हम मैदा में अच्छे से मिलाएंगे। दोनों ही चीज़ों को मिलाने के बाद हमें इसकी टेस्टिंग कैसे करनी है ये आप देखिए। तो बस मुट्ठी में हमें इनको इस तरह से बांध कर देखना है। अगर ये अच्छे से लड्डू की तरह या एक मुठिया की तरह बन रहा है तो मतलब इसके अंदर परफेक्ट घी है। अगर ये एकदम से बिखर बिखर जाए तो आप इसमें थोड़ा सा घी या तेल और मिला लीजिए। अब हमें इसका dough तैयार करना है, जिसके लिए हम इसमें ठंडा पानी डालेंगे और पानी हम बस थोड़ा-थोड़ा करके इसमें पानी डालते जाएंगे और अच्छे से मसलते हुए इसका dough तैयार कर लेंगे। तो ये मैंने इसको तैयार कर लिया है और अब हमें इस dough को रेस्ट पर रखना है। तो हम क्या करेंगे कि एक गीला कपड़ा इस पर ढक देंगे और 15 से 20 मिनट के लिए इसको हम साइड में रखेंगे। अब एक कढ़ाई में हम 2 से 3 चम्मच देसी घी को गर्म करेंगे और फिर इसमें हम डालेंगे ये आधा कप सूजी। यहाँ पर मैं जो सूजी ले रही हूँ ये थोड़ी सी मोटी वाली सूजी है। अगर आपके पास बारीक वाली सूजी है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी के साथ ये सूजी कच्ची भी है तो हमें अब इसकी अच्छे से भुनाई करनी है। तो पहले तो घी में हम इसको अच्छे से मिला लेंगे और फिर धीमी धीमी आंच पर हम इसको अच्छे से भूनेंगे।
ये देखिए आप, थोड़ा सा इसमें टाइम लगता है, लेकिन इसका जो कलर है ये कुछ कुछ ऐसा हो जाना चाहिए। तो अब हम इसमें इस टाइम डालेंगे चीनी। तो आधा कप सूजी में मैं आधा कप ही चीनी डाल रही हूँ और मैं इसमें चीनी को ऐसे ही डाल रही हूँ। आप चाहें तो चीनी का पाउडर करके फिर इसमें डाल सकते हैं और या आपका जो टेस्ट है मीठा खाने का कम या ज़्यादा, उस अकॉर्डिंग भी आप इसमें चीनी थोड़ी कम या थोड़ी ज़्यादा भी कर सकते हैं। तो अब चीनी डालने के बाद हम इसको दोबारा से भूनेंगे और चीनी को थोड़ा थोड़ा सा कैरमलाइज़ करेंगे। इस तरह से जब हम चीनी को सूजी के साथ थोड़ा थोड़ा सा पका लेते हैं तो चीनी के कैरमलाइज़ होने की वजह से फिलिंग और भी ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में। तो यहाँ पर इसका जो कलर है वो परफेक्ट हो चुका है। हमें अब इसे इससे ज़्यादा नहीं भूनना है। तो बस अब हम क्या करेंगे, इसके अंदर डालेंगे पानी। तो आधा कप सूजी, आधा कप चीनी और आधा कप ही इसमें हम पानी डालेंगे। आप चाहें तो पानी की जगह पर दूध डाल सकते हैं और बस इसको डालते ही अच्छे से इसको मिलाएंगे। अब इसमें मैं डालने वाली हूँ कसा हुआ सूखा नारियल, जिसे हम खोपरा या गोला भी कहते हैं। तो ये मैंने कद्दूकस कर लिया है और ये भी लगभग आधा कप है। आप चाहें तो डेसिकेटेड कोकोनट या सूखा नारियल का बुरादा जो होता है वो आप डाल सकते हैं। मैं इसमें कुछ ड्राई फ्रूट्स भी डाल रही हूँ। तो ये थोड़े से बारीक कटे हुए काजू मैंने डाले हैं, साथ ही साथ थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम इसमें डाल रही हूँ। ऐसे ही मैंने पिस्ता भी कट करके लिए हैं, तो ये बारीक टुकड़ों में कटे हुए पिस्ता भी हम इसमें डाल देंगे। और इसी तरह से मैंने किशमिश को भी कट करके लिया है। तो ये जो किशमिश होते हैं खाते टाइम पर जब मुंह में आते हैं तो बहुत मज़ेदार लगते हैं, तो ये भी मैंने इसमें डाल दिए हैं। और अब फ्लेवर के लिए इसमें हम डालेंगे ये हाफ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर और इसी के साथ इसमें मैं थोड़ा सा जायफल भी डाल रही हूँ। तो जायफल इस तरह का सुपारी जैसा होता है और बहुत ही अच्छी खुशबू और फ्लेवर होता है इसका। तो इसको हम घिस कर इस तरह से इसमें डालेंगे। तो चुटकी भर के जितना ही हमें इसमें ये डालना है, क्योंकि अगर थोड़ा सा भी ये ज़्यादा हो जाएगा तो फिलिंग में कड़वापन आ सकता है। तो बस सभी चीज़ों को हम इसमें अच्छे से मिलाएंगे। अब आप सोचेंगे कि बिना मावा के ये गुजिया टेस्टी कैसे बनेगी, क्योंकि ये तो एक तरह से सूजी के हलवे के टाइप का हो चुका है। लेकिन तो अब इसमें मावा तो हम नहीं डालेंगे, पर उसके जैसा स्वाद लाने के लिए हम इसमें डालेंगे Milk Powder. तो मैं इसमें डाल रही हूँ ये आधा कप Milk Powder और फिर इसको हम अच्छे से मिलाएंगे। Milk Powder आजकल मार्केट में बहुत ही आसानी से मिल जाता है और इसमें आप किसी भी क्वालिटी का skimmed milk powder, whole milk powder या फिर डेयरी वाइटनर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और अब ये मिश्रण अच्छे से कढ़ाई को छोड़ने लगा है और सभी चीज़ें अच्छे से मिल भी चुकी है। हम अब गैस की आंच को बंद कर देंगे और इस सारे मिश्रण को हम एक थाली में या प्लेट में निकाल कर रख लेंगे और फिर इसे अच्छे से ठंडा कर लेंगे।
इधर हमारा dough भी अब अच्छे से सेट हो चुका है। बस अब हम क्या करेंगे कि इसको थोड़ा सा और मसल लेंगे, जिससे कि इसमें अच्छे से लचीलापन आ जाएगा और ये एकदम स्मूथ हो जाएगा। अब इसमें से हम छोटे-छोटे से पोर्शंस निकालेंगे, क्योंकि अब जल्दी से हमें गुजिया बनानी है। तो हाथों में हमें इसे अच्छे से मसलते हुए इस तरह से इसकी एक स्मूथ बॉल बनानी है। फिर हम इसको बेल कर पतला करेंगे। तो बेलन की मदद से हल्के हल्के हाथों से हम इसको इस तरह से फ्लैट करेंगे। इसके बाद गुजिया के किनारों को चिपकाने के लिए हम लेंगे थोड़ा पानी और हमारी फिलिंग अच्छे से हो जानी चाहिए ठंडी। तो यहाँ पर आप देखिए ठंडी हो जाने के बाद भी हमारी फिलिंग काफ़ी सॉफ्ट है। तो बस अब चलिए देखते हैं कि गुजिया की शेप हम कैसे देंगे। अब आप इस पर भी ध्यान दीजिएगा कि मैंने जो पूरी बेली है ये काफ़ी पतली है, मेरी उंगलियां भी इसमें से दिख रही है। तो आपको भी इसी तरह से इसे पतला पतला बेलना है ताकि खाते टाइम पर कवरिंग ज़्यादा मुंह में नहीं आएगी। और अब जो फिलिंग है हमारी वो हम इसके बीच में इस तरह से रखेंगे। अब हमें इसके किनारों पर थोड़ा थोड़ा सा पानी लगाना है और फिर इसको इस तरह से चिपका देना है। आपको इसे अच्छे से दबाते हुए चिपकाना है ताकि ये अच्छे से सील हो जाएगी और तेल में तलते टाइम बिल्कुल भी नहीं खुलेगी। अगर आपने इसको सही से नहीं चिपकाया तो फिर क्या होगा कि तेल में ये फट जाएगी और आपकी सारी फिलिंग तेल में आ जाएगी। तो अच्छे से दबाते हुए आपको इसको पतला कर लेना है। और अगर आपके पास मोल्ड है Gujiya bnane का तो उसमें आप आसानी से इसको बना सकते हैं, लेकिन हम बिना सांचे के भी बहुत ही अच्छी सी दो डिज़ाइन में इन गुजिया को बना सकते हैं। तो पहली डिज़ाइन में हम क्या करेंगे कि इस तरह से जो फोक होता है वो लेंगे और इसके किनारों पर हम इस तरह से इसे दबाएंगे, जिससे कि अच्छी सी एक डिज़ाइन इस पर आ जाएगी। तो दूसरी वाली डिज़ाइन बनाने के लिए भी हमें इसको सेम तरीके से फिल करना है और अब इस पर डिज़ाइन कैसे बनानी है ये आप थोड़ा ध्यान से देखिएगा। तो अच्छे से इसके किनारों को चिपका देने के बाद हमें इस वाले सिरे से इस पर डिज़ाइन बनाना शुरू करना है। तो बस इसको इस तरह से फोल्ड करना है, पिंच करना है, फिर फोल्ड करना है और फिर पिंच करना है। तो ऐसा करते करते आप देखेंगे कि इसके ऊपर अच्छी सी डिज़ाइन आने लगेगी। ये वाली डिज़ाइन बनाने के लिए आपको थोड़ी सी प्रैक्टिस करनी होगी और फिर आपकी ये सुंदर सी गुजिया इस तरह से बनकर के तैयार हो जाएगी। तो बिना सांचे के भी ये हमारी गुजिया की सुंदर सुंदर दो डिज़ाइन तैयार है। अब इसमें से आपको जो अच्छी लगे या जो आपको सरल लगे उस तरह से आप इसको बना सकते हैं। इन्हें तलने के लिए हम कढ़ाई में स्लो मीडियम आंच पर तेल को गर्म करेंगे और फिर इसमें छोटा सा बोल डालकर हम देखेंगे। आप देखिए जो dough है वो एकदम से फ्राई नहीं हो रहा है, हल्के हल्के इसमें बबल्स आ रहे हैं। तो बस इतना ही गर्म तेल होना चाहिए। अब इसमें एक एक करके हम ये हमारी बनाई हुई गुजिया डालेंगे और फिर इनको फ्राई करेंगे। तेल जितना सही से गर्म होगा उतनी ही परफेक्ट Khasta gujiya बनेगी। आपको तेल ना तो ज़्यादा गर्म करना है और ना ही एकदम ठंडा होना चाहिए। परफेक्ट गर्म तेल होगा तो गुजिया आपकी बहुत ही ज़्यादा शानदार बनेगी। जब गुजिया इस तरह से ऊपर उठकर आ जाए और तेल में तैरने लगे तब हम इसको चम्मच से रोटेट करेंगे और अलटते पलटते हुए इन पर अच्छा सा कलर आने तक हम इनको फ्राई करेंगे।
तो अब बस ये देखिए हमारी सभी गुजिया पर अच्छे से कलर आया है और हमारी एक भी गुजिया तेल में नहीं फटी है, तो ये तो बहुत ही अच्छा हुआ है। और ये हमारी सभी गुजिया अब फ्राई हो चुकी है। तो बस इनको गर्म तेल में से बाहर निकालेंगे, एक टिश्यू पेपर पर रखेंगे और सभी गुजिया इसी तरह से बनाकर तैयार कर लेंगे। इस तरह से आपने देखा कि बिना मावा के भी हम ये हमारी गुजिया बना सकते हैं और सभी बातों को ध्यान में रखते हुए अगर आप ये गुजिया बनाएंगे तब आपकी गुजिया एकदम परफेक्ट खस्ता बनेगी। अगर आपको इन गुजिया को थोड़ा और मीठा करना है या आपको ज़्यादा मीठा पसंद है तो आप इनको थोड़ी देर के लिए चाशनी में भी रख सकते हैं और इनको पूरी तरह से ठंडा करके आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लीजिए और महीने भर तक आपकी गुजिया चलती रहेगी और आप मज़े से इसे खाते रहेंगे। इस तरह से ये हमारी गुजिया बनकर तैयार है खाने के लिए, जो कि बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, डिलीशियस और एकदम खस्ता बनी है। तो आप भी इसे मेरी तरह अपने घर पर बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए, सबको ये बहुत पसंद आएगी। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल Eat Yammiecious को प्लीज़ ज़रूर से सब्सक्राइब करें ताकि आगे भी आपको इस तरह की रेसिपीज़ मिलती रहे। और नई रेसिपीज़ की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें। हम नेक्स्ट रेसिपी के साथ जल्दी मिलते हैं। टिल then enjoy this मीठी मीठी gujiya and thanks for watching Eat Yammiecious.